हेलो दोस्तों, YouTube channel TECH Tandav में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आपका फ़ोन में YouTube nahi chal raha hai, आप YouTube को ओपन करते हैं और घंटों तक वेट करते हैं फिर भी YouTube नहीं चलते हैं। आपको एक सेकंड के लिए लग रहा होगा कि ये नेटवर्क की प्रॉब्लम है, लेकिन दोस्तों ये नेटवर्क की प्रॉब्लम नहीं है, ये प्रॉब्लम कुछ और ही है। तो दोस्तों आइए जानते हैं ऐसा क्यों होता है और इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है। और दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में एक स्पेशल टिप्स भी बताऊंगा जिसकी मदद से आप फोन का डाटा बचा सकते हैं। तो दोस्तों मैं हूँ Rabi Ray, अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिए, मेरा फ़ोन में मैं YouTube को ओपन कर रहा हूँ और यहाँ पे देखिए YouTube open ही नहीं हो रहा है। अगर यहाँ पे मैं घंटों तक वेट करूँ फिर भी YouTube नहीं चलेगा, कोई भी वीडियो नहीं आएगा। और ये नेटवर्क का प्रॉब्लम के लिए नहीं हो रहा है, ये एक्चुअली हो रहा है YouTube को डाटा कनेक्शन नहीं मिल रहा है और इसलिए YouTube nahi chal raha hai. तो इसको कैसे ठीक करना है, इसके लिए हमें जाना होगा फ़ोन की सेटिंग में। ये रहा सेटिंग, इस पर हमें टैप करना होगा। फिर यहाँ पे आप ऊपर नीचे स्क्रॉल करके देखेंगे ऐप्स का एक ऑप्शन मिलेगा। देखिए मेरा फ़ोन में ये रहा ऐप्स, तो ये ऐप्स पे हमें टैप करना है। फिर नीचे देखिए मैनेज ऐप्स का एक ऑप्शन है, इस पर हमें टैप करना है। फिर यहाँ पे आपको सारे ऐप्स दिख जाएगा, जितने भी ऐप्स आपका फ़ोन में है वो सारे ऐप्स यहाँ पे दिख जाएगा। तो यहाँ पे हमें स्क्रॉल करके YouTube ऐप को ढूंढना है, ठीक है। तो मेरे फ़ोन में नीचे देखिए ये है YouTube ऐप, तो इस पर हमें टैप करना है। फिर यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिस्ट्रिक्ट डाटा का। देखिए यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट डाटा यूजेस, या फिर आपका फ़ोन में turn off data, data block, इस तरह के ऑप्शन दिख सकते हैं। तो मेरा फ़ोन में देखिए दिख रहा है रिस्ट्रिक्ट डाटा यूजेस और यहाँ पे देखिए टर्न ऑफ डाटा, मतलब YouTube के लिए डाटा कनेक्शन ऑफ है। आप यहाँ पे अगर फ़ोन की इंटरनेट को ऑन करेंगे फिर भी YouTube को डाटा नहीं मिलेगा। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे हमें टैप करना है। फिर यहाँ पे देखिए mobile data और साइड में यहाँ पे हमें इसको टिक कर देना है, ठीक है। फिर हमें ओके कर देना है। अब देखिए हम लोग YouTube को ओपन करते हैं, देखिए YouTube चालू हो गए हैं। तो दोस्तों इस तरह आप YouTube ना चलने का प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और दोस्तों फ़ोन का इसी फीचर को यूज़ करके आप डाटा भी बचा सकते हैं। वो कैसे? सपोज आपका फ़ोन आपके अलावा कोई और भी यूज़ करते हैं और वो आपका डाटा को ख़त्म कर देते हैं, तो आप फ़ोन के उस फीचर में जाके आपका दोस्त या रिलेटिव आपका फ़ोन में जो भी ऐप यूज़ करते हैं उस ऐप का डाटा कनेक्शन ऑफ कर देंगे और आप उसको बोलेंगे कि आपका फ़ोन में कुछ प्रॉब्लम हो गए है, YouTube nahi chal raha hai या फिर फेसबुक नहीं चल रहा है, और वो अगर चला के भी देखेंगे फिर भी ऐप नहीं चलेगा तो आपको वो आपका फ़ोन वापस कर देगा। और हाँ दोस्तों, फ़ोन का इस फीचर को यूज़ करके आप किसी भी ऐप के लिए डाटा कनेक्शन को ऑफ कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी जरूर कमेंट करके बताना। तो आज के लिए इतना ही, thank you, bye bye.